बजाज हाउसिंग फाइनसे अर्कुले बजाज हाउसिंग फाइनस की लिस्टिंग आपके स्क्रीन पर होती वी दिख रहे हैं तो यह दमदार लिस्टिंग आपके लिए बजाज हाउसिंग फाइनस की उम्मीद के मताबिक डबल होता हुआ लिस्टिंग पर और अब जिन लो यह तो आज सबको लग रहा है डबल हो रहा है तो जिस दिन इशू आया तो इस दिन में लिस्टिंग पर ही डबल हो जाएगा आप ले लीजिए जिनें मिला उनको बहुत बहुत दिल से बढ़ाई या नहीं मिला आड लग बेटर लग नेक्स टाइम कोई बात नहीं वो क्या क जाते हैं इससे बतर है फिर आप थोड़ी इस पर नो डाउट बजाज में कोई खरावी नहीं दूर दूर तक मैं धून धूनने जाओंगे तो भी नहीं पाओंगे क्योंकि प्रोमोटर बहुत अच्छे हैं ग्रोथ कमाल की है विलिश्टिंग ठीक रखे हैं आगी भी किसी को इतने अलोटमेंट मिले भी नहीं को आके बेच जाए अगर कोई स्टॉक को बेचेगा फंड तो एक ही वज़े से बेचेगा कि मेरे पास सफिचेंट क्वांटिटी नहीं है ऐसे मैं इतना से शेर रखके क्या करूं और डबल होना तो बेचने वाले लिटेल तो जो लोग लॉंग टर्म इन्वेस्टर से रख लीजिए जो लोग शॉट टर्म इन्वेस्टर से 125 करिस्टो कर लो सकिए ताकि आपको प्रोफिट प्रोटेक्ट हो जाए ठीक है यह बजाज फाइनेस आपके लिए तो नई खरीदारी खरने के लिए थोड़ा करेक्ट होकर जाए तो ही लेना है डबल होने के बाद लेना मतलब वह वैसा ही हाल है फिर या तो आपको बजाज फाइनेस और डीमाट हर भाव में अच्छा लगता हो बहुत ज्यादा आपका प्रेम होना चीए फिर उसमें बहुत ज्यादा प्रेम में फिर क्या 10-20 परसे आपकी तो फिर अलग बात है अधरवाइस डबल होने के बाद थोड़ा खरीदने में मजा कम है पैसा मुश्किल से बनेगा लेकिन टाइम लेगा मुश्किल से बनेगा और लिस्टिंग गेन बुक करें या नहीं करें नहीं नहीं एक सो पच्छी से स्टॉप लोस है वहां पर यहां से जाएं वहाँ 10-15% समझे एक सो साथ हो गया तो आप तो एक सो पैटालीस एक सो पचास जो आपको ठीक लेगा जिनको शॉट ट्रम करना है तो शॉट ट्रम वालों के लिए डबल होता है क्या बुड़ रहा है लेकिन लॉंग ट्रम इन्वेस्टर्स के लिए यह 10-20 पर सिंट में जिवांग दिल गाना है ओल राइट चलिए यह आपके लिए बजाज हाउसिंग फिनांस पर अनल जी की सलहा